नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा, स्वागत है आप सभी का MJT Education 2.0 पर। दोस्तों, जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था कि जैसे ही चैनल पर 1000 से ज़्यादा सब्सक्राइब हो जाएंगे तुरंत वीडियो अपलोड होना शुरू हो जाएगी। तो ये इस चैनल की पहली वीडियो है। वीडियो को दोस्तों लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस पर बहुत सारी नई नई सीरीज स्टार्ट होने वाली है। फॉर एग्जाम्पल, ये Weekly current affairs की सीरीज स्टार्ट हुई है, फिर Special Gk GS में कुछ नई सीरीज़ लाई जाएंगी, कुछ static gk GS की सीरीज स्टार्ट की जाएंगी। तो बहुत ही हेल्पफुल और बहुत ही अच्छी वीडियोज़ आने वाली हैं इस चैनल पर भी। तो इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग जानते हैं 1 से 7 जून के Weekly current affairs के बारे में। रिवीजन करेंगे हम लोग बहुत ही अच्छे से, जल्द ही तीनों वीक कवर अप करा दिए जाएंगे दोस्तों। उसके बाद फोर्थ वीक, जब फोर्थ वीक कंप्लीट हो जाएगा तो जून मंथ का फोर्थ वीक भी कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करेंगे। आपको थोड़ा सा एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि जैसे ही मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा दोस्तों, आपको आंसर करते चलना है साथ साथ में। अगर आप आंसर नहीं कर पा रहे हो तो थोड़ा सा वेट करोगे तो मैं आपको आंसर बताऊंगा ही, डिटेल में भी बताऊंगा। लेकिन आप लोग कोशिश पहले यही करना कि जल्दी से अपना आंसर पहले दे देना, ठीक है। चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य ने के फोन नामक मुफ्त इंटरनेट सेवा शुरू की? तो किसने शुरू की है? केरल ने। केरल ने के फोन नामक मुफ्त इंटरनेट सेवा शुरू की है। के फोन, इसका मतलब होता है केरला फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क। ये दोस्तों 1500 करोड़ का प्रोजेक्ट है। केरल ने गरीबों तक मुफ्त इंटरनेट पहुंचाने के लिए इसे शुरू किया है। क्लियर है? तो गांव-गांव तक, घर-घर तक केरल राज्य में पहुंचेगा फ्री इंटरनेट सर्विस के फोन नामक सर्विस के तहत। ये ऐसा करने वाला पहला राज्य भी बन गया है। अगला है, हाल ही में नाबार्ड ने किस राज्य के किसानों और गरीबों की मदद के लिए 1050 करोड़ रुपए दिए? तो अभी हाल ही में दोस्तों नाबार्ड ने पश्चिम बंगाल को दिए हैं। पश्चिम बंगाल अगर आपने लगाया है तो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नाबार्ड ने 1050 करोड़ रुपए दिए हैं किसानों और गरीबों की मदद के लिए। नाबार्ड आया है, नाबार्ड के बारे में थोड़ा सा जानिए। नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development. Mumbai में इसका हेडक्वार्टर है। और अभी हाल ही में अगर याद हो आपको, गोविंद राजलू चिंटा जी को बनाया गया था इसका अध्यक्ष, नाबार्ड का अध्यक्ष। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, हाल ही में कौन सा देश G seven artificial intelligence group में शामिल हुआ? तो अभी हाल ही में अमेरिका दोस्तों शामिल हुआ है G seven artificial intelligence group में। नेक्स्ट, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों मनाया जाता है 31 मई को, मई महीने के लास्ट डे को, 31 मई को, ठीक है। इंपॉर्टेंट डे है, इसको याद रखना आपको। थीम इसकी काफ़ी ज़्यादा लंबी है, इस वजह से थीम आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई ने कहाँ पर 9वीं शताब्दी का शिवलिंग खोजा है?
तो कहाँ पर खोजा है? वियतनाम में। जल्दी जल्दी दोस्तों आप लोग भी आंसर करते जाइए। एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसकी अभी हाल ही में अध्यक्ष बनाई गई हैं वी विद्यावती। आपको याद होगा वी विद्यावती को अभी हाल ही में बनाया गया है इसका नया अध्यक्ष। ठीक है, तो अभी हाल ही में वियतनाम में दोस्तों 9वीं शताब्दी का यानी 1100 साल पहले का एक शिवलिंग खोजा गया है। ठीक है, तो ये खोजा गया है वियतनाम में। नेक्स्ट, भारत सरकार ने किस राज्य की जल जीवन अटल मिशन योजना को शुरू करने की मंजूरी दी है? तो भारत ने अभी हाल ही में बिहार में दोस्तों अटल जल जीवन मिशन योजना शुरू करने की घोषणा की है। इस योजना का लक्ष्य है दोस्तों कि बिहार में प्रत्येक परिवार तक 100% फैमिलीज तक जल पहुंचाया जाए। ठीक है, इसके लिए नल वगैरह लगाए जाएंगे। नेक्स्ट, हाल ही में किस युद्धपोत में अग्निप्रस्थ नामक मिसाइल पार्क की स्थापना हुई? तो अभी हाल ही में दोस्तों आईएनएस कलिंग में अग्निप्रस्थ नामक मिसाइल पार्क की स्थापना की गई है। इसका, इसको क्यों स्थापित किया गया है? तो दोस्तों 1981 से जब से आईएनएस कलिंग शामिल हुआ है तब से आज तक जितने भी ऑफिसर्स, जितने भी वहाँ के जो वर्कर्स हैं या फिर जो भी अधिकारी हैं, सभी लोग जो जो भी अभी तक सेवा दिए हैं, सभी के सम्मान में एक मिसाइल पार्क की स्थापना की गई है। नेक्स्ट, हाल ही में एनपीसीआई ने कौन सा artificial intelligence assistant chatbot launch किया? तो अभी हाल ही में पीएआई नाम का एनपीसीआई ने एक आर्टिफिशियल असिस्टेंट चैटबॉट लॉन्च किया है। एनपीसीआई क्या है? एनपीसीआई का मतलब होता है national payment corporation of India. Next, power finance के कॉर्पोरेशन के सीएमडी कौन बनाए गए? पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर दोस्तों अभी हाल ही में बनाए गए रविंद्र ढिल्लो। कौन? रविंद्र ढिल्लो को बनाया गया है। अगला है, भारत ने किस नाम से पश्चिम से दक्षिण पूर्व एशिया सोलर ग्रिड पर वार्ता शुरू की? तो अभी हाल ही में भारत ने दोस्तों ओ एस, ओ डब्ल्यू और ओ जी, यानी कि इसका फुल फॉर्म याद कर लीजिए, वन सन वन वर्ल्ड और वन ग्रिड, इस नाम से पश्चिम से दक्षिण पूर्व एशियाई सोलर ग्रिड पर वार्ता शुरू की है। इसके अकॉर्डिंग होगा ये कि जिन जिन कंट्रीज़ में ये जो, जो दक्षिण पूर्व एशियाई देश हैं, इन कंट्रीज़ में जिस जिस देश में दोस्तों अभी तक सोलर पावर नहीं पहुंचा है या फिर वहाँ पर सूर्य की रोशनी उतना प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से नहीं पहुँचती है, उन उन देशों तक सोलर एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए ये वार्ता की गई थी। अगला है, 1 लाख बिस्तर तैयार करने वाला पहला राज्य कौन है? दोस्तों कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए, कोविड नाइन्टीन महामारी से पीड़ित जो मरीज हैं उनके लिए 1 लाख बेड तैयार करने वाला पहला राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने दोस्तों प्रवासी आयोग की भी स्थापना की थी, इसको भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश से रिलेटेड बहुत सारे करंट अफेयर के पॉइंट मैं आपको बताता रहता हूँ और रिवीजन भी कराता रहता हूँ daily current affairs में। तो अगर आप daily current affairs नहीं देखते हो पूरा तो कोशिश किया करो दोस्तों daily current affairs को रोज़ाना देखने की। Weekly current affairs तो आपका रिवीजन के लिए बताया ही जाता है, लेकिन daily current affairs भी अगर आप 20 मिनट का समय निकाल कर डेली देख लोगे तो भी अच्छा रहेगा। नेक्स्ट है, किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन से अपने सभी संबंधों को समाप्त करने की घोषणा की?
दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से अपने सभी रिलेशन समाप्त करने की घोषणा की है अमेरिका ने। अमेरिका का कहना है कि डब्ल्यू एच ओ जो है यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है ये चाइना की मदद किया है वायरस को दुनिया भर में फैलाने के लिए, या सही टाइम पर सही जानकारी नहीं दिया है। तो इस वजह से अमेरिका ने अपनी फंडिंग भी रोक दी थी और फिर अब ऐसी सिचुएशन आ गई कि उसने अपने सभी रिलेशंस को समाप्त करने की घोषणा कर दी है। अगला है, हाल ही में एफ एस एस ए आई का नया सी ई ओ कौन बनाया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों अरुण सिंघल जी को बनाया गया एफ एस एस ए आई का नया C E O. F S S A I है क्या? इसका फुल फॉर्म होता है food safety and standard authority, food safety and standard authority. Okay, next, विश्व के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट कौन बने हैं? इसको तो आप लोग बता दीजिए कमेंट करके जल्दी से, इंपॉर्टेंट है ये। फोर्ब्स ने अपनी लिस्ट निकाली है एथलीट्स की, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट की, तो उसमें टॉप पर हैं दोस्तों रोजर फेडरर। रोजर फेडरर की इनकम बताई गई है पिछले साल एक सौ छः दशमलव पाँच मिलियन डॉलर। ठीक है, सेकंड पर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो जिनकी अर्निंग 105 मिलियन डॉलर बताई गई है। अब आप लोग कमेंट करके बताइए विराट कोहली का कौन सा स्थान है। चलिए मैं बता दे रहा हूँ, विराट कोहली दोस्तों छाछठवें स्थान पे हैं और एकमात्र भारतीय हैं टॉप हंड्रेड में शामिल होने वाले। क्लियर है। और रोजर फेडरर पहले टेनिस खिलाड़ी बन गए हैं फोर्ब्स की लिस्ट में टॉप पर आने वाले। अगला है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कौन सा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद जी ने दोस्तों W W W dot A I dot G O V dot in नाम का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल लॉन्च किया है। ये इंडिया का राष्ट्रीय पोर्टल है, नेशनल पोर्टल है, और इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में जागरूक करने के लिए, इसके बारे में अवेयर करने के लिए और युवाओं को इसकी ट्रेनिंग देने के लिए ये लॉन्च किया गया है पोर्टल। नेक्स्ट, कैरेट इंडिया की मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बनी? कैरेट इंडिया, इसकी मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ दोस्तों बनी है अनीता कोटवानी। बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगला है, प्रधानमंत्री मोदी ने किस नाम से एक योग प्रतियोगिता शुरू की? अभी आपको याद होगा दोस्तों 21 जून को मनाया गया इंटरनेशनल योगा डे। ठीक है, और इंटरनेशनल योगा की डे की थीम इंपॉर्टेंट है, इसको भी मैंने आपको बताया था। आप लोग इसका आंसर करिए, तब तक मैं थीम आपको बता दे रहा हूँ, जिसकी थीम रखी गई थी yoga for health, yoga at home. I hope आपने इसका ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया होगा। सी ऑप्शन इसमें भी करेक्ट है, माई लाइफ माई योगा नाम से एक योग प्रतियोगिता शुरू की प्रधानमंत्री मोदी जी ने। ठीक है, योगा डे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड मिल्क डे, तो दोस्तों ये मनाया जाता है 1 जून को, फर्स्ट जून को मनाया जाता है, और इस बार इसका बीसवां, बीसवां टर्म था। ठीक है, बीसवीं बार ये मनाया गया और इसकी थीम भी इसीलिए ऐसा रखा गया था, twenty anniversary of world milk day.
नेक्स्ट, किस राज्य ने विशेष आजीविका हस्तक्षेप योजना को मंजूरी दी? तो अभी हाल ही में दोस्तों उड़ीसा राज्य सरकार ने विशेष आजीविका हस्तक्षेप योजना को मंजूरी दी है। ये विशेष आजीविका हस्तक्षेप योजना क्या है? इस योजना के तहत दोस्तों होगा ये कि उड़ीसा जो राज्य सरकार होगी ये किसानों, कामगारों या फिर कोविड से जो भी प्रभावित व्यक्ति हैं उन सभी को की मदद की जाएगी। तो टोटल दोस्तों ये सत्रह हज़ार करोड़ की योजना है, इसलिए इंपॉर्टेंट योजना है, इसे याद रखिएगा, विशेष आजीविका हस्तक्षेप योजना। नेक्स्ट, हाल ही में किस प्रसिद्ध गायक, संगीतकार और निर्देशक का निधन हो गया? दोस्तों अभी हाल ही में वाजिद खान का निधन हो गया। ये सलमान खान की फिल्मों में ज़्यादा गाने लिखते थे, ठीक है, सिंगिंग भी किए हैं कई सारे गानों में और काफ़ी फेमस ये डायरेक्टर थे, प्रोड्यूसर थे, संगीतकार भी थे, गायक भी थे। नेक्स्ट, किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने सी टैप लॉन्च किया? सी टैप दोस्तों लॉन्च किया है डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। सी टैप क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है COVID nineteen technology access pool. क्या है? COVID nineteen technology access pool. इसे दोस्तों इसलिए शुरू किया गया है जिससे जो कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए टेक्नोलॉजी का यूज ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके और दवाइयाँ या फिर टीके जल्द से जल्द खोजा जा सके, विकसित किया जा सके। नेक्स्ट, हाल ही में मोहम्मद अब्दुल मन्नान ने कोविड नाइन्टीन पर कौन सी किताब लिखी? अगर आपने आज की करंट अफेयर देखी हो तो ये मैंने आपको रिवीजन कराया हुआ था इसका। बिहाइंड मास्क नाम का बुक लिखा था अब्दुल मन्नान ने, बिहाइंड द मास्क. नेक्स्ट, हाल ही में किस बैंक ने डिश टीवी इंडिया लिमिटेड में लगभग 24% हिस्सेदारी खरीदी है? तो अभी हाल ही में दोस्तों यस बैंक ने डिश टीवी इंडिया लिमिटेड में चौबीस दशमलव एक नौ प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीदी है। ठीक है, क्यों खरीदी है? क्योंकि डिश टीवी इंडिया ने यस बैंक से लोन लिया था, अब ये लोन दे नहीं रहा है, इस वजह से यस बैंक क्या कर रहा है कि ये लोन के बजाय शेयर खरीद ले रहा है। ठीक है, नेक्स्ट, हाल ही में बीसीसीआई ने किस खिलाड़ी का नाम खेल रत्न के लिए नामित किया? तो बीसीसीआई ने दोस्तों रोहित शर्मा का नाम नामित किया है खेल रत्न के लिए। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भारत का सबसे बड़ा अवार्ड है खेल के क्षेत्र का। नेक्स्ट, निम्न में से किस वर्ष दो जून को तेलंगाना राज्य का गठन हुआ था? यानी तेलंगाना कब स्थापित हुआ था, कब नए राज्य के रूप में आया था? ये तो आपको बिल्कुल पता होगा। दो हज़ार चौदह में दोस्तों दो जून को आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था तेलंगाना। ठीक है, उनतीसवें राज्य के रूप में तब बनकर आया था, हालांकि अब वर्तमान में भारत में अट्ठाईस राज्य हैं। नेक्स्ट, हाल ही में किसने खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किया? दोस्तों अभी हाल ही में किरण रिजिजू जी, जो कि हमारे खेल मंत्री हैं, इन्होंने के खेलो इंडिया ई पाठशाला कार्यक्रम का उद्घाटन किया। ये बेसिकली एक वेबिनार था, ठीक है, वेबिनार था। नेक्स्ट, इस्पात मंत्रालय के नए सचिव कौन बनाए गए?
इस्पात मंत्रालय के नए सचिव। तो दोस्तों प्रदीप कुमार को बनाया गया है इस्पात मंत्रालय का नया सचिव। नेक्स्ट, हाल ही में आर के चतुर्वेदी को किस विभाग का सचिव बनाया गया? आर के चतुर्वेदी, इनको रसायन विभाग का, रसायन और पेट्रोलियम विभाग का सचिव बनाया गया है आर के चतुर्वेदी को। दोस्तों सचिव और सलाहकार पर भी वीडियो बहुत ही जल्द आने वाली है, हो सकता है इसी चैनल पर आए, तो इस वजह से आप लोग चैनल को SCRIBE जरूर करके रखिए। SCRIBE करने के बाद आपको बेल आइकॉन प्रेस करके रखना है। बेल आइकॉन अगर नहीं प्रेस करोगे दोस्तों और ऑल पर नहीं सेलेक्ट करोगे तो सभी वीडियो का नोटिफिकेशन प्रॉपर तरीके से यूट्यूब नहीं भेजता है। तो इस वजह से आप लोग बेल आइकन प्रेस किया करो और ऑल पर सेलेक्ट कर लिया करो। नेक्स्ट, हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने हवाई यात्रा को आसान बनाने के लिए फ्लाईजी ऐप लॉन्च किया? दोस्तों आईआईटी गुवाहाटी ने लॉन्च किया है फ्लाईजी ऐप। ये जैसे हम लोग का है आरोग्य सेतु ऐप, वो ज़मीन के लिए है, ऐसे ही अगर कोई हवाई यात्रा करना चाहता है तो एरोप्लेन्स वगैरह में फ्लाईजी ऐप जो होगा ये कामगार साबित होगा, ओके, लोगों को संक्रमण से बचाने के लिए। अगला है, हाल ही में बीजेपी ने मनोज तिवारी को दिल्ली के अध्यक्ष पद से हटाकर किसे अध्यक्ष बना दिया? तो दोस्तों बीजेपी ने दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष बना दिया है आदेश गुप्ता को, ठीक है। दिल्ली के में बीजेपी का अध्यक्ष अभी तक मनोज तिवारी थे, अब आदेश गुप्ता जी को बना दिया गया। नेक्स्ट, विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों मनाया जाता है 3 जून को, विश्व साइकिल दिवस। अगला, हाल ही में मुंबई के तटों से कौन सा तूफान टकराया है? तो ये तो आपको पता ही होगा, निसर्ग नाम का तूफान मुंबई के तटों से टकराया हुआ था, अरब सागर से ये उठा हुआ था और निसर्ग नाम दिया था दोस्तों बांग्लादेश ने, ठीक है। किसने दिया था? बांग्लादेश ने। अच्छा, जो अम्फान तूफान आया था, अम्फान तूफान कहाँ पर आया था? पश्चिम बंगाल में तबाही मचाया हुआ था, ठीक है, और उड़ीसा में भी थोड़ा बहुत इफेक्ट डाला था, और ये बंगाल की खाड़ी से उठा था। तो जब ये बंगाल की खाड़ी से उठा था, इसका नाम दिया था थाईलैंड ने, ठीक है, थाईलैंड ने नाम दिया था। इस पर मैंने आपको वीडियो दी हुई है कि कैसे नाम रखे जाते हैं तूफानों के, कौन-कौन रखता है, कैसे पता लगेगा कि अगला तूफान कौन सा आने वाला है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको वीडियो में बनाकर दी हुई है। अगला है, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने किसे राजीव गांधी खेल रत्न के लिए नामांकित किया? तो अभी हम लोगों ने जाना बीसीसीआई ने दोस्तों रोहित शर्मा का नाम नामांकित किया है। ये है बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया, इसने अमित पंघाल और विकास कृष्णन इन दोनों का नाम नामांकित किया है। नामांकित का मतलब ये होता है कि भारत सरकार ये कहती है कि जितने भी खेल संगठन हैं, अलग-अलग खेल के जो भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो सभी लोग अपने अपने जो बेस्ट खिलाड़ी हैं उनका नाम नामांकित करो, यानी नाम उनकी लिस्ट दो, उसके बाद फिर सरकार डिसाइड करेगी किसको देना है, ठीक है, क्योंकि ये राजीव गांधी खेल रत्न का अवार्ड जो है खेल के क्षेत्र का सबसे बड़ा अवार्ड है। तो अभी मिला नहीं है किसी को इस साल का, ठीक है, लेकिन जब इस साल का मिलेगा तो इन्हीं में से मिलेगा। नेक्स्ट, कुवैत में भारत के अगले राजदूत कौन बनाए गए? तो कुवैत में दोस्तों भारत के अगले राजदूत बनाए गए हैं सीबी जॉर्ज। कौन? सीबी जॉर्ज। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने नशे की लत से बचाने के लिए स्वास्थ्य मित्र की नियुक्ति की है? तो दोस्तों स्वास्थ्य मित्र की नियुक्ति की गई है अभी हमें राजस्थान में, लोगों को नशे की लत से बचाने के लिए, लोगों को नशा ना करने के लिए अवेयर करने के लिए। नेक्स्ट, भारत सरकार ने नवरत्न कंपनी आरईसी के नया निदेशक किसे नियुक्त किया? तो दोस्तों आरईसी आरईसी का मतलब होता है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये एक नवरत्न कंपनी है और इसके नए निदेशक बनाए गए अजोय चौधरी। कौन? अजोय चौधरी। नेक्स्ट, केंद्रीय शास्त्रीय तमिल संस्थान के पहले स्थायी निदेशक कौन बने? केंद्रीय शास्त्रीय तमिल संस्थान जो कि है चेन्नई में, इसके पहले स्थायी निदेशक बनाए गए डॉक्टर आर चंद्रशेखरन जी। कौन? Doctor R Chandrasekaran ji. Next, startup Blink द्वारा जारी स्टार्टअप इकोसिस्टम में भारत किस स्थान पर है? तो स्टार्टअप इकोसिस्टम में है दोस्तों भारत तेईसवें स्थान पर, ट्वेंटी थर्ड पोजीशन पर। अभी मैंने आपको इंडेक्स और रैंकिंग की वीडियो दी है, आपको याद होगा इंडेक्स और रैंकिंग का दो पार्ट मैंने दिया और दोनों पार्ट में 2020 से अभी तक यानी जनवरी 2020 से लेकर के जून 2020 तक जितने भी इंडेक्स और रैंकिंग आई हुई हैं सभी को दो पार्ट में मैंने कवर अप किया है। अगर आप वो वीडियो देख लेते हैं तो एक नंबर अपना पक्का समझिए। फिलहाल बात करते हैं हम लोग स्टार्टअप इकोसिस्टम की। इसमें फर्स्ट पर है दोस्तों अमेरिका, सेकंड पर है ब्रिटेन और थर्ड पर है इसराइल। भारत है तेईसवें स्थान पर। नेक्स्ट, पंजाब राज्य सरकार ने किस मिशन के तहत एक महीने का कोरोना वायरस जागरूकता अभियान शुरू किया? तो दोस्तों पंजाब राज्य सरकार ने मिशन फतह नाम का एक कोरोना वायरस जागरूकता अभियान शुरू किया है, अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू किया है जो कि केवल एक महीने तक के लिए होगा। नेक्स्ट, आईआईएफएल फाइनेंस का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया रोहित शर्मा को, जिनको बीसीसीआई ने नामांकित किया है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के लिए। नेक्स्ट, हाल ही में फिनलैंड में भारत के नए राजदूत कौन नियुक्त हुए? फिनलैंड में भारत के राजदूत तो ये नियुक्त हुए हैं दोस्तों रवीश कुमार जी। ए ऑप्शन में आपको दिख रहे हैं सुशील कुमार सिंघल, इनको पपुआ न्यू गिनी बनाया गया है उच्चायुक्त यानी हाई कमिश्नर। गायत्री कुमार जी आपको दिख रही हैं सी ऑप्शन में, इनको दोस्तों ब्रिटेन में बनाया गया है उच्चायुक्त यानी कि हाई कमिश्नर, ठीक है, गायत्री कुमार। और जो सीवी जॉर्ज हैं अभी इनके बारे में मैंने आपको बताया कुवैत में बनाए गए हैं राजदूत। राजदूत क्या होते हैं, उच्चायुक्त क्या होते हैं, दोनों में अंतर क्या होता है, क्यों इनकी नियुक्ति होती है, कौन कौन नियुक्त होते हैं, इन सब पर मैंने आपको वीडियो दी है, उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। या फिर आप लोग जाइएगा एमजेटी ऐप में, अगर आपको दोस्तों कोई भी वीडियो सर्च करनी हो तो एमजेटी ऐप को ओपन कीजिएगा, उसमें सर्च का ऑप्शन लगा हुआ है, आपको बस वॉइस सर्च करना है यानी कि सिर्फ बोल देना है, आपको 90% चांसेस है उस टॉपिक की वीडियो मिल जाएगी। उस चैनल पर मैंने 1000 से ज़्यादा वीडियोज़ अपलोड कर दी हैं, लगभग 1100 वीडियोज़ अपलोड हो चुकी हैं मिश्रा जी टेक्निकल चैनल पर। तो उसमें 600 के आसपास तो Current Affairs है, लेकिन बाकी जो 500 वीडियोज़ हैं ये सब स्पेशल टॉपिक्स पर हैं, तो आपको बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो आप कोई भी वीडियो जब मन में आए तो आप लोग एमजेटी ऐप ओपन करके सिंपली सर्च जरूर कर लिया करो। नेक्स्ट, हाल ही में भारत ने भारत की किस बंदरगाह का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कर दिया गया?
तो दोस्तों अभी हाल ही में कोलकाता बंदरगाह का नाम यानी कोलकाता पोर्ट का नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कर दिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बंदरगाह पर भी वीडियो आई हुई है। अगला है, हाल ही में किस मंत्रालय ने पीएम स्वनिधि योजना का शुभारंभ किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों आवास एवं शहरी मंत्रालय ने पीएम स्वनिधि योजना का शुभारंभ किया है। अब ये पीएम स्वनिधि योजना होता क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि। क्या है? पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि। तो जो दोस्तों ये स्ट्रीट वेंडर होते हैं, ठीक है, जो स्ट्रीट वेंडर या रेडी वाले जिसे कहा जाता है, तो उनको दोस्तों उनके लिए ये निधि के लिए एक आत्मनिर्भर निधि के लिए ये योजना है। अगला है, दिल्ली सरकार ने बेड और वेंटिलेटर की उपलब्धता के बारे में जानकारी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो आज का दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे भी यही था। दिल्ली कोरोना नाम का ऐप लॉन्च किया गया है बेड और वेंटिलेटर की उपलब्धता के बारे में बताने के लिए। नेक्स्ट, भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए? तो अभी हाल ही में दोस्तों कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री यानी सी आई आई का अध्यक्ष बनाया गया है उदय कोटक। उदय कोटक कौन है? कोटक महिंद्रा बैंक आप लोग जानते होंगे, उसके ये अध्यक्ष हैं उदय कोटक। तो इनको सी आई आई का अध्यक्ष बनाया गया और वहीं उपाध्यक्ष दोस्तों बनाया गया है, उपाध्यक्ष बनाया गया है संजीव बजाज को। किसे? संजीव बजाज को। ओके, अगला है, भारत सरकार ने विदेशी नागरिकों की स्किल मैपिंग के लिए कौन सी योजना शुरू की? तो दोस्तों भारत सरकार ने उन विदेशी नागरिकों के लिए जो विदेशी नागरिक कोरोना वायरस महामारी की वजह से विदेश से भारत में वापस आए हैं, तो इनकी स्किल मैपिंग करने के लिए यानी कि इनके स्किल को चेक किया जाएगा, जिस काबिल ये होंगे उस लायक इनको जॉब दिया जाएगा। तो इस वजह से प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्वदेश योजना शुरू की है। ठीक है, भारत सरकार द्वारा शुरू की गई है स्वदेश योजना। नेक्स्ट, ट्विटर के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए? तो ट्विटर के नए अध्यक्ष बनाए गए पैट्रिक पिचेट। कौन? पैट्रिक पिचेट। ट्विटर संस्थापक हैं दोस्तों जैक डॉर्सी, पैट्रिक पिचेट को बनाया गया अध्यक्ष। और दोस्तों ट्विटर के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब कोई बाहरी व्यक्ति को बनाया गया है इसके बोर्ड का अध्यक्ष। ठीक है, पैट्रिक पिचेट दोस्तों ये गूगल के सीएफओ थे, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे। अगला, बाफ्टा के नए अध्यक्ष बनाए जाने वाले पहले अश्वेत कौन बने? तो दोस्तों बाफ्टा, बाफ्टा के अध्यक्ष बनाने जाने वाले पहले अश्वेत बन गए हैं कृष्णेंदु मजूमदार। ये टीवी प्रोड्यूसर हैं, टीवी सीरियल्स वगैरह के। बाफ्टा क्या है? बाफ्टा है British Academy of Film and Television Arts. तो इसके ये अध्यक्ष बनाए गए और अध्यक्ष बनाए जाने वाले पहले अश्वेत बन गए हैं। नेक्स्ट, हाल ही में वी एन दत्त को किसकी जगह पर नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड का सीएमडी बनाया गया?
वी एन दत्त को दोस्तों मनोज मिश्रा जी के स्थान पर बनाया गया है नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड का चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर। दोस्तों अगर आपको आंसर पता हुआ करे तो तुरंत पहले आप लोग कमेंट कर दिया करो, आप लोग आंसर करते रहा करो, ठीक है। इसके बाद तो मैं बता ही रहा हूँ। नेक्स्ट, लक्ष्मी विलास बैंक के सीईओ सुब्रमण्यम सुंदर का कार्यकाल कितना बढ़ाया गया? तो इनका कार्यकाल दोस्तों छः महीनों के लिए बढ़ा दिया गया है। लक्ष्मी विलास बैंक के ये सीईओ हैं सुब्रमण्यम सुंदर। नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम क्या रखी गई थी? तो इसकी इस बार थीम थी दोस्तों सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी। क्या थी? सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी या बायोडाइवर्सिटी कह सकते हैं आप लोग। ये दोस्तों मनाया गया पाँच जून को, इंपॉर्टेंट डे होता है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट, विश्व व्यापार संगठन में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी डब्ल्यू टी ओ में दोस्तों भारत का राजदूत नियुक्त किया गया ब्रजेंद्र नवनीत को। किसे? ब्रजेंद्र नवनीत को। अच्छा, डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? कमेंट करके आप लोग बता दीजिए हेडक्वार्टर कहाँ पर है। अगला है, किस राज्य की पुलिस ने डिप्रेशन से ग्रस्त कर्मियों के लिए स्पंदन अभियान शुरू किया? तो स्पंदन अभियान शुरू किया है दोस्तों छत्तीसगढ़ की पुलिस ने। किस लिए शुरू किया है? जो पुलिसकर्मी हैं, जो सिपाही हैं, वो लोग दोस्तों इस कोरोना वायरस महामारी में ड्यूटी लगातार करते करते उनके अंदर टेंशन आ गया है, डिप्रेशन आ गया है, ठीक है, तनाव के शिकार हो गए हैं। ऐसे में उनके उनका तनाव दूर करने के लिए स्पंदन अभियान शुरू किया गया है छत्तीसगढ़ पुलिस के द्वारा। नेक्स्ट है, किस केंद्र शासित प्रदेश ने के उपराज्यपाल ने मेरा वेतन salary tracker mobile app launch किया? तो मेरा वेतन नामक salary tracker mobile app launch किया गया है दोस्तों जम्मू कश्मीर के द्वारा। सैलरी ट्रैकर मोबाइल ऐप है, इसको बताने की जरूरत नहीं है, लोग अपनी सैलरी को ट्रैक कर पाएंगे कि कब आएगी कब आएगी, उसका शेड्यूल क्या होगा। नेक्स्ट, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कब यूनिक ट्विन समिट की मेज़बानी करेगा? तो डब्ल्यू ई एफ यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा दोस्तों जनवरी 2021 में, कब? जनवरी 2021 में होने वाला है यूनिक ट्विन समिट, जो कि दोस्तों आयोजित होगा दावोस में, स्विट्जरलैंड में, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसकी स्थापना दोस्तों हुई थी 1971 में, आपको पता होगा, ठीक है। क्लाउस श्वाब हैं इसके अध्यक्ष और फाउंडर भी हैं। ये दोस्तों अक्सर आता रहता है, जिसके बारे में मैं आपको daily current affairs में कई बार बता चुका हूँ। नेक्स्ट है, विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार कौन नियुक्त हुए? तो वर्ल्ड बैंक के कार्यकारी निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार दोस्तों अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं राजीव टोपनो। कौन? राजीव टोपनो। नेक्स्ट, भारत सरकार ने शहरी क्षेत्र में वन आवरण को बढ़ाने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? शहरी क्षेत्रों में वन आवरण को बढ़ाने के लिए नगर वन या शहरी वन कार्यक्रम शुरू किया गया है भारत सरकार द्वारा। अगला है, एशियाई क्षेत्र के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज किसने जीता? एशियन रीजन के लिए दोस्तों कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज जीता है कृतिका पांडे ने। कृतिका पांडे ने दोस्तों एक शॉर्ट स्टोरी लिखी थी कौन सी short story? The great Indian tea and snacks. तो इसी वजह से इनको कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज मिला है एशियन रीजन के लिए। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा one year of Modi 2.0 booklet का विमोचन किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों सूचना और प्रसारण मंत्रालय के द्वारा one year of Modi 2.0 booklet का विमोचन किया गया। इसमें दोस्तों ये गिनाया गया है कि मोदी सरकार जब सेकेंड बार आई, सेकेंड टाइम आई, ठीक है, दूसरी बार आई सरकार में बनाकर, तब उसने क्या क्या उपलब्धियां हासिल की हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत सरकार ने ट्यूलिप कार्यक्रम क्यों लॉन्च किया? तो ट्यूलिप कार्यक्रम दोस्तों लॉन्च किया गया है नए स्नातकों के प्रशिक्षण के लिए, जो न्यू ग्रेजुएट्स हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए। इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों the urban learning internship programme. क्या है? The urban learning internship programme. दोस्तों इसके तहत जो शहरी क्षेत्र के जो अर्बन रीजन के जो ग्रेजुएट्स होंगे उनको इंटर्नशिप कराई जाएगी, उनके लिए लर्निंग के लिए एक प्रोग्राम है। अगला है, किस बैंक ने हाल ही में समर स्ट्रीट अभियान शुरू किया? इसे शुरू किया है एचडीएफसी बैंक ने, समर स्ट्रीट्स अभियान। अच्छा, एचडीएफसी बैंक के एमडी कौन है? कमेंट करके बताइए कौन है एमडी। अगला, महिला एशिया कप 2020 की मेज़बानी कौन करेगा? तो महिला एशिया कप फुटबॉल की मेज़बानी दोस्तों 2022 में भारत करने वाला है। कब? 2022 में होगा। एशिया कप है तो इसकी घोषणा की है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन ने। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दोस्तों मनाया जाता है 6 जून को, संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस। यूनाइटेड नेशन में दोस्तों 6 ऑफिशियल लैंग्वेज हैं इसकी, इसके बारे में मैंने आपको कई बार बताया हुआ है। 6 ऑफिशियल लैंग्वेज कौन कौन सी हैं? एक तो दोस्तों इंग्लिश है, दूसरा रशियन लैंग्वेज है, रूसी भाषा है, जर्मन भाषा है, फ्रेंच भाषा है, अरबी भाषा है, और एक भाषा कौन सी है? चाइनीज। ठीक है, तो ये 6 ऑफिशियल लैंग्वेज है यूनाइटेड नेशन की। अब ये 6 जून को रूसी भाषा दिवस क्यों मनाया जाता है? 6 जून को ही, क्योंकि 6 जून को रसिया के महान जो कवि थे ए एस पुश्किन जी, उनका जन्मदिन होता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट 2020 की मेज़बानी की? तो ब्रिटेन ने की है वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट 2020 की मेज़बानी। अगला है, बिजली और नवीनीकरण ऊर्जा राज्य मंत्री ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर कौन सी पहल शुरू की है? तो अभी हाल ही में हैशटैग आई कमिट नाम का एक पहल शुरू किया गया है, एक इनिशिएटिव शुरू किया गया है विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर। किसने शुरू किया है? बिजली और नवीनीकरण ऊर्जा राज्य मंत्री ने। कौन है ऊर्जा राज्य मंत्री? तो वो हैं आर के सिंह। ठीक है, आर के सिंह जी हैं। अगला है, safe online learning in the time of COVID nineteen नामक इंफॉर्मेशन बुकलेट किसने लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया दोस्तों मानव संसाधन विकास मंत्रालय के मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। Safe online learning in the time of COVID nineteen नाम का इंफॉर्मेशन बुकलेट, मतलब इस कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान सेफ और सिक्योर तरीके से कैसे लर्निंग किया जा सके, क्योंकि दोस्तों हैकिंग वगैरह भी बहुत ज़्यादा हो रही है। अगला है, लगभग छः दशकों के बाद डी के अध्यक्ष पद से कौन रिटायर हुए? तो दोस्तों डी डी एल एफ में लगभग छः दशकों तक सेवा देने के बाद कुशाल पाल सिंह रिटायरमेंट ले लिए हैं। अभी दोस्तों इनको 1995 में बनाया गया था अध्यक्ष, तो 1995 से ये अध्यक्ष थे, लेकिन छः दशकों से ये इस डी एल एफ से जुड़े हुए थे। ठीक है, कुशाल पाल सिंह जी। अगला है, हाल ही में एडिडास ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो एडिडास ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है दोस्तों मानुषी छिल्लर को। मानुषी छिल्लर 2017 में मिस वर्ल्ड बनी थी, ठीक है, इंडिया की हैं, हरियाणा की। अगला है, हाल ही में किस एनजीओ को world no tobacco day award 2020 सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों सीड्स नाम के एनजीओ को world no tobacco day award 2020 से सम्मानित किया गया है। ये सीड्स जो है एनजीओ, इसका फुल फॉर्म होता है social economical and educational development society. Delhi में स्थित ये एनजीओ है दोस्तों, और अभी बिहार और झारखंड में गुटखे का सेवन करने से और पान मसाला का सेवन करने पर प्रतिबंध लगाने के लिए, प्रतिबंध लगाने में योगदान देने के लिए सीड्स पर को दिया गया है world no tobacco day award. ठीक है, ये दिल्ली में स्थित एक एनजीओ है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस प्रसिद्ध बॉलीवुड प्रोड्यूसर का कोविड नाइन्टीन की वजह से निधन हो गया? दोस्तों अनिल सूरी का निधन हो गया। ये फेमस बॉलीवुड प्रोड्यूसर थे, कोविड नाइन्टीन महामारी की चपेट में आ गए। तो बस दोस्तों ये तो थे जून मंथ के फर्स्ट वीक के Current Affairs, जिनको हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से रिवीजन किया। अब दोस्तों इसकी क्विज भी आप लोग सॉल्व कर लेना। क्विज कहाँ मिलेगी? क्विज मिलेगी आपको एमजेटी ऐप पर। क्विज ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है, आप में से कई लोगों ने उसे सॉल्व भी किया होगा। नहीं सॉल्व किया है तो एमजेटी ऐप ओपन कीजिएगा, उसमें जाइएगा Current Affairs सेक्शन में, क्विज सेक्शन में जा करके, और वहाँ पर Weekly Current Affairs सेलेक्ट करके आप लोग जून मंथ के फर्स्ट वीक का क्विज सॉल्व कर सकते हो। अगर दोस्तों आपने अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो चैनल को जरूर SCRIBE कर लो, क्योंकि इस पर बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली हैं एजुकेशन से रिलेटेड। तो I hope आप लोगों ने SCRIBE कर भी दिया होगा। अच्छा, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर देना, उनको भी बता देना नए चैनल के बारे में, MJT Education 2.0 के बारे में।
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसी लगी आपको वीडियो आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक करके हमारा उत्साह बढ़ाइए। साथ ही इन दोनों इंपॉर्टेंट वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा और आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए SCRIBE करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।